हेलो कल का टॉपिक हम लोगों का कहां तक कम्पलीट हुआ है एक बार नोट बुक दिखाना पड़ेगा आपको अब आज दिखेंगे फोटो सिस्टम 2 तो फोटो सिस्टम 1 में सारी बाते हो गई थी न पीथ अब्जॉप्शन नहीं पिक अब्जॉप्शन पी आई सी के आईए आईए स्विच ओन दफेंड स्विच ओन दफेंड हलो आज हम लोग फोटो सिस्टम 2 करने वाले हैं फोटो सिस्टम 2 यानि इसी को कहते हैं पी एस टू पी एस टू हो गया हो गया पी एस टू इको से पता चल जाता है पी एस टू आज हम लोग पी एस टू करने वाले हैं आया है पी एस टू एस टू इस टू देखे तो आप हो गया PS2 नहीं हुआ प्लिए प्लिए कि अहीं दो खूब है ओफ, कि अहीं जाका हूँ जानाओ दो और नहें जाना बहुदगा अर भास्टबर्ण से अफ़ईगर्गद्ज भास्ट गजड़ने हैं झाल झाल हाँ आज हम लोग पी एस टू करने वाले हेलो पी एस टू पी एस टू पी एस टू फोटो सिंथेसिस हेलो तो चलो बिटा हम लोगों ने कल पी एस टू को कम्प्लीट किया था और आज हम लोगों को पी एस टू को कम्प्लीट करना है तो देखिए पी एस टू को हम लोगों ने देखा था कि पी एस टू को हम लोगों आज देखेंगे क्योंकि कल हम लोगों ने पी एस टू को कम्प्लीट किया था पी एस टू करना है पी एस टू करना हम लोगों ने क्या क्या देखा था और एस्ट्रोमल थालाकवाइड में होता है पी एस वन पी एस वन जो है उसमें इलेक्ट्रोन कैरियर मॉलेक्यूल होते हैं रियक्शन सेंटर होता है और एंटीना होता है पी एस वन का रियक्शन सेंटर जो है वो डाइमर ओफ क्लोरोफिल ए मॉलेक्यूल होता है यानि क्लोरोफिल ए के दो मॉलेक्यूल या एका स्पेशल क्लोरोफिल ए का मॉलेक्यूल होता है जिसका एपजॉप्शन पीक पॉइंट 700 नैनो मीटर पे होता है इसलिए इसको पी P6, P700 से भी इंडिकेट करते हैं यानि PS1, फोटो सिस्टम 1 का मतलब P700 भी है क्योंकि इसका reaction center का absorption peak यानि सबसे ज़्यादा absorption peak जो है वो 700 nanometer पे दिखाता है उसके बाद मैं इसमें तिसरा point ये भी mention कर दीजिए या अगर किया हुआ होगा तो कि या जो है वोग साइकलिक और नॉन साइकलिक दोनों फोटो फोस्पोरालेशन में पार्टिसिपेट करता है कौन? ये PS1, साइकलिक और नॉन साइकलिक दोनों में पार्टिसिपेट करता है तो इस पार्टिसिपेट्स in both cyclic and non-cyclic photophosphorylation तो PS1 participates in both cyclic and non-cyclic photophosphorylation PS1 participates in cyclic and non-cyclic photophosphorylation next आईए देखे photo system 2 के बारे में photo system 2 यह जो है वेटा यह located होता है located on तो कहां located है located on Grana Thalaquoid यह Grana के Thalaquoid located on Grana Thalaquoid or appressed part तो Grana Thalaquoid के appressed part में होता है कौन? PS2 PS2 में ही PS2 सिर्फ non-cyclic photophosphorylation में participate करता है participate in non-cyclic photophosphorylation non-cyclic photophosphorylation में participate करेगा तब लिखेंगे component of PS2 is nint of तो PS2 में क्या क्या होता है तो उसी तरह से reaction center and their absorption absorption peak is 680 nanometer so it also indicate as P680 next point यानि PS2 में chlorophyll A and B chlorophyll B are equal chlorophyll A और B के molecule यानि photo system 2 में chlorophyll A और chlorophyll B के molecule का जो quantity है वो equal होता है दोनों सेम होते हैं equal but carotenoid carotenoid are less as compare to PS1 PS1 के compare में इसमें carotenoid जो होते हैं वो कम होते हैं next point इसमें इसमें बथिजिए दिदें कि टो इंडर झाल जटन वायओ antenna oxygen evolving complex and electron carrier प्लास्टो, क्यून, प्लास्टो, साइनीन, साइ्टोक्रोम यह सारा चीज़ होता है PS2 में तो PS2 का reaction center का absorption peak 680 nm इसलिए इसको indicate करते है 680 से इसमें क्या-क्या होता है तो एक reaction center antenna और oxygen evolving complex जो oxygen को release करवाएगा जिसे oxygen evolving complex कहते है झाले यहां तक ही बाते हो गई सबको यहां तक में हम लोगों ने पिगमेंट का क्या क्या रोल है कौन से पिगमेंट का कहा होता है क्या है पीएस वन पीएस टू यह सारी बाते लिख लिए अब फोटो सिंथेसिस का जो पूरा काम है मतलब फोटो सिंथेसिस का मतलब ही है कि कार्बो हाइडेट या और और गेनिक कंपाउंड का बनना इन दा प्रेजन्स ओफ लाइट और क्लोरोफिल यानि क्लोरोफिल और लाइट के प्रेजन्स में जो carbohydrate या glucose का formation होता है उसको photosynthesis कहते हैं और ये photosynthesis का काम जो है वो two stage में पूरा होता है कितने stage में? two stage में तो आप ये देखे कि वो two stage क्या है तो यहाँ पर देखो ये photosynthesis और अभी तक जो आप देख रहे थे वो ये बाते थे कि photosynthesis का क्या क्या requirement है और कौन से requirement से क्या होता है तो photosynthesis वो दो पार्ट में काम पूरा करता है अपना एक पार्ट का नाम है Light Independent Reaction जिसे हम लोग in short हम लोग dark reaction भी बोलते है जबकि ये बोलना गलत है dark का कोई reaction नहीं होता है बस इसका actual बोलना चाहिए इसको ये mislead होकर के इसका नाम dark reaction पढ़ गया इसलिए ये carry हो रहा है तो misleadingly called it dark reaction but actual name is light independent यानि ये reaction light पे depend नहीं करता है तीक है और दूसरा है light dependent reaction light independent reaction और light dependent reaction ठीक है light independent reaction में हम लोग पढ़ेंगे C3 cycle C4 cycle C.A.M. plant and photo phosphorylation क्या पढ़ेंगे sorry photo phosphorylation नहीं photo respiration उसको photo respiration बोलते हैं photo respiration ये चार चीज हो गया C3, C4, C.A.M. और photo respiration अब light dependent reaction यानि ऐसा reaction यानि वो process जो light के presence में ही हो सकता है that is light dependent reaction और इस reaction में हम लोग देखेंगे photo phosphorylation ये सारा काम light dependent पे होता है ये सारा काम light independent reaction का पार्ट है तो पहले हम लोगों को light reaction देखना है then after light independent reaction देखना है तो light independent reaction also depend on the light dependent reaction product हमने क्या बोला कि वो light independent reaction जिसे dark reaction कहते हैं तो dark reaction तभी होगा जब light reaction का product बने और light reaction में क्या product बनता है तो light reaction में बेटा दो चीजे बन के हमें मिलती है एक मिलता है ATP और दूसरा बन के मिलता है NADPH जब तक ये दोनों नहीं बनेगा तब तक light reaction ये dark reaction नहीं हो सकता है तो light reaction also depend on the product of dark reaction पहले ये दोनों बना के इस तरह से arrow से दिखा दीजिए और तब लिखेंगे लिखेंगे dark reaction आप डिखेंगे लिखेंगे अफे लिखेंगे राप्ट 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 हो गया ATP and NADPH अब आईजे अब heading देंगे सबसे पहले हम लोग को यह light reaction देखना है तो heading देजिए phosphorylation photo phosphorylation heading यहाँ पर photo photo phosphorylation यह heading होगा आपका अब तब लिखेंगे formation of ATP formation of ATP by light energy energy driving reaction और इसको discover किये थे discovered by इसको किस ने discover किया तर दिसकवर्ड बाई एर नॉन बस इतना दीजिए अब तब लिखेंगे इसमें it is two type यह दो तरह का होता है कौन कौन तब एक होता है पहले non cyclic photo phosphorylation और दूसरा है cyclic photo phosphorylation cyclic photo phosphorylation non cyclic photo phosphorylation non cyclic photo phosphorylation non cyclic photo phosphorylation non-cyclic photophosphorylation हो गया cyclic and non-cyclic photophosphorylation अब आईए हम लोगों को समझना है non-cyclic photophosphorylation तो अब heading आपका होगा non-cyclic photophosphorylation non-cyclic photophosphorylation किसी चीज़ को non-cyclic कब कहते हैं मालो यहां कोई एक point है और आप यहां से चलो और यहीं पर आजाओ तो क्या हो जाएगा cyclic लेकिन यह दूसरा point है और आप यहां से चलो और यह दूसरे point पर आजाओ तो क्या हो जाएगा non-cyclic cyclic and non-cyclic photophosphorylation नाम इसलिए पड़ा है कि जो reaction center है और reaction center कहा होता है photo system में यह भी बताना पड़ेगा अभी हमने बार बार आपको बोला था कि सारी चीज़े जब तक revision में नहीं होगी तो आपको कुछ भी नहीं होना है और इस chapter को इतना आसान भी न समझे पहले तो आजे लोगों का misconcept है कि bio सबसे आसान है और उसे भी बड़ा misconcept कि अच्छा यह तो plant का part आपके नीट के exam में 55 questions सिर्फ botany से होता है 55 to 60 questions and only 40 to 45 maximum जो है वो 40 questions नहीं तो 35 questions तक जो logic आउट तो plant का ही बड़ा section है अब आईए एक point से चले जहां से चले वहीं पर आके रूखे that is the cyclic और non cyclic का मतलब जहां से चले कहीं दूसरे जाके वापिस नहीं आए that is non cyclic electron जब reaction center से release होता है और दोबारा उसी reaction center पर आजाता है that is the cyclic लेकिन जो electron निकला वो electron दोबारा सेम electron वापिस नहीं आता है reaction center पर that is the non cyclic non cyclic में ही सारा चीज समझने वाली बाते हैं सारा mechanism non cyclic ही important है cyclic बहुत आसा चोटा सा चीज है तो जितना भी important समझने वाली जो चीजे हैं वो बाते हैं वो non cyclic में ही है non cyclic photophosphorylation में दोनों participate करते हैं कौन-कौन तो PS2 and PS1 दोनों तरह के photo system मिल करके non cyclic photophosphorylation reaction को पूरा करवाते हैं and non cyclic photophosphorylation reaction ये perform होता है granul के thalacoid में कहां granul thalacoid में stromal thalacoid में non cyclic नहीं होता है stromal thalacoid में सिर्फ cyclic होता है तो पहले तो ये समझो कि non cyclic photophosphorylation क्या है कैसे क्या काम होता है इसमें देखिए इसमें बेटा जो reaction है इसमें PS1 और PS2 दोनों participate करते हैं और जो PS2 है यहां के PS2 है तो दो पार्ट एक होगा reaction center और दूसरा होगा antenna तो reaction center यहां से excited state में आने के वज़ा से यह reaction center electron को निकाल करके electron carrier molecule को देता है और electron carrier molecule दोनों photosystem में है आप याद किजिए आपको मैंने लिखाया है कि component of photosystem यानि photosystem के कौन-कौन से component है यानि जो photosystem हम लोग पार रहे है PS1 और PS2 यानि कि there are four types of complex on thylakoid membrane thylakoid के membrane पे चार complex है PS1, PS2, cytochrome B6A और coupling factor CF0, F1 particle है न तो जो PS1 है और PS2 है वो उसमें भी 3 important component है तो PS1 या PS2 में कौन-कौन से component है भाई तो PS1 का component आपको कल भी लिखाया है यानि कि reaction center होगा antenna होगा electron carrier molecule होगे उसी तरब PS2 का अभी मैंने लिखाया component reaction center, antenna, electron carrier component and oxygen evolving complex देखिए लिखाया है अभी PS2 में तो electron जो है वो release होता है PS2 के reaction center से कहां से release होगा? PS2 के reaction center से और वहां से release होने के बाद में electron जो है वो जाएगा electron carrier molecule जैसे electron carrier molecule जो है वह फ्लास्टो क्यून फ्लास्टो क्यून से electron जो है वह पहुंचेगा साइटो क्रोम B6 F और साइटो क्रोम B6 F से electron पहुंचेगा फ्लास्टो साइनीन फ्लास्टो साइनीन से electron पहुंचेगा PS1 अब यह electron को PS1 को दे दिया और यहां से electron फिर पहुंचेगा कहा? तो यहां से electron बिटा पहुंचता है अब इसका PS1 जो है वह एक्साइटेड अस्टेट में आता है जिसे आप reaction center कहते हैं और इसी को indicate कर देते हैं P700 से यहां से electron अलग-अलग पाथवे से A1 हो गया यानि chlorophyll A का special chlorophyll होता है यानि electron carrier है यह सब electron को carry कर रहे हैं सबी जगा से electron carry होगा कि आगे की और बढ़ते जा रहा है और final electron जो है वह पहुंचता है feridoxine के पास और तब पहुंचता है FNR यानि feridoxine reducted enzyme के पास और यहां पे electron जब पहुंचता है तो दो electron और NADP plus दो electron को लेता है और दो hydrogen ion को लेकर के और बन जाएगा NADPH में या इसी को लिख सकते हैं NADPH2 या इसी को इस तरह से भी करते हैं NADPH2 लिख दीजिए या एक्चुल में ऐसे लिखना चाहिए NADPH2 H plus final वो बनता है अब जो electron यहां से निकला था फोटो system one से वो electron वापिस नहीं आया वो electron यहां पर यूज हो गया तो electron जब वापिस नहीं आया इसलिए उसका क्या नाम पड़ गया non cyclic photo phosphorylation अब लिखेंगे non cyclic photo phosphorylation लिखेंगे नहीं आया जाम लिखे ऴोर्ट प्स-1 औ प्स 2 रियर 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 लिखे बोर्व्ट प्स-1 औ प्स-2 प्स motion मेipp बोट सीक रियर हम एक moreainen ग्रैनल थैलाक्वाइड ग्रैनल थैलाक्वाइड पर ये काम पूरा होता है तब लिखेंगे लिखेंगे पर ये लिख corresponding रिखें आने और ये लिखेंगे में में पर ये 109 00 neuen ठाली शरेके स्ट्वी दिखेंगे के लिखेंगे 766S is to release electron, release electron, which does not come back, so this is called non-cyclic photo phosphorylation, non-cyclic photo phosphorylation, इसलिए इसको non-cyclic photo phosphorylation कहते हैं, अब electron अगर लगतार निकलते चला जाएगा तो उसको भी electron की जरूरत पड़ेगी न भाई, तो जो gap of electron हैं, वो कैसे पूरा करेगा हुआ, तो लिखेंगे, the gap of electron is maintained by photolysis of water, photolysis of the gap of electron is maintained by photolysis of water, electron का gap जो है, वो photolysis of water से maintained होता है, यह हो गया, अब चलिए, रियक्शन दिखा रहा हूँ, है कि नॉन साइक्लिक फोटो कोस्पाइलेशन में क्या होता है, कैसे कैसे electron pass out होते हैं, देखिए, बत्क्राइब की प्रूब्शना थालिए, गिया प्लाब र 그래도 ट्क्ताइब प्रूदान, पेट में जी की चँनिता है, जी कहता बैंप्रोब्शन Aixòब खाया, तेखिए. यहा किसे Kraft झाल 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 चले बनाते चले सब समझाओंगा बस बनाते चले अभी साथ में झाल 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 पहले इतना दिखाईए पूरी बाते तब समझाता हूँ आपको झाल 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 यह आपको यहाँ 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 यह यहाँ आप के जैसे दिखा सकते हैं आप कर दो जब सकतू है टेटर शियोड़ कि दोरी नचते सола कुंप से पिंध dick अब रूट के में, भुल, के शादAND कम के बड्यादत